प्यारे बच्चों, कल तक आपने the Enchanted Pool का पहले पैराग्राफ का अर्थ सीखा था, जाना था। आज मैं आपको इसके आगे का जो पैराग्राफ है उससे संबंधित अर्थ बताने जा रहा हूँ। ध्यान देकर समझिए। Your brothers died, your brothers तुम्हारे भाई, डाइड मर गए, because क्योंकि, दे डिड नॉट हीड उन्होंने ध्यान नहीं दिया था, माई वर्ड्स मेरे शब्दों पर। तुम्हारे भाई इसलिए मर गए क्योंकि उन्होंने मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं दिया। They tried to drink water, उन्होंने ट्राइड कोशिश की, टू ड्रिंक वाटर पानी पीने की, विदाउट बिना, आंसरिंग माई क्वेश्चंस मेरे प्रश्नों का उत्तर दिए बिना उन्होंने पानी पीने की कोशिश की। डू नॉट फॉलो देम उनका अनुकरण मत करना। Answer my questions first, answer उत्तर दो, माई क्वेश्चंस मेरे प्रश्नों का, फर्स्ट पहले, एंड देन और तब, यू कैन क्विंच आप बुझा सकते हो, योर थ्रस्ट अपनी प्यास, तब आप अपनी प्यास बुझा सकते हो। This pool belongs to me यह तालाब मेरा है, मुझसे संबंधित है। It did not take Yudhishthira a moment to understand, it did not take Yudhishthira, Yudhishthir को एक क्षण भी नहीं लगा, टू अंडरस्टैंड समझने में, दैट की दीज कुड बी नन यह कोई नहीं हो सकता, other than the words of a yaksha, यक्ष के शब्दों के अतिरिक्त यह और कुछ भी नहीं हो सकता। एंड गेस्ट और अनुमान लगा लिया, व्हाट हैड हैपेंड क्या घटित हुआ है, टू हिज ब्रदर्स उनके भाइयों को, और यह अनुमान लगा लिया कि उनके भाइयों को क्या हो गया है। It took him no time इसमें उन्हें कोई समय नहीं लगा, टू सी देखने में, ए पॉसिबल वे एक संभवतः मार्ग, of bringing them back to life उन्हें जीवन में वापस लाने के लिए एक संभव मार्ग को देखने में उन्हें कोई समय नहीं लगा। He said to the bodiless voice, he said उन्होंने कहा, टू the bodiless voice उस आकारहीन शरीर रहित अदृश्य आवाज से कहा, please ask your questions. The voice put questions, आवाज ने प्रश्न रखे, रैपिडली तेजी से, वन आफ्टर अनदर एक के बाद दूसरा। What rescues man in danger, यक्ष ने पूछा, what rescues man in danger, खतरे में व्यक्ति की रक्षा क्या करता है? युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, करेज, साहस। फिर यक्ष बोला, by the study of which science, किस विज्ञान का अध्ययन करने से मैन बिकम वाइज, मनुष्य बुद्धिमान हो जाता है। Not by studying any shastra, Yudhishthir कहते हैं, not by studying any shastra, किसी शास्त्र को पढ़ लेने से नहीं, अध्ययन कर लेने से नहीं, मैन बिकम्स वाइज, आदमी बुद्धिमान हो जाता है। इट इज बाय एसोसिएशन, यह होता है बाय एसोसिएशन सहयोग से, with the great in wisdom, जो बुद्धि में श्रेष्ठ हैं, महान हैं, दैट ही गेट्स विजडम, जो वो बुद्धि प्राप्त करते, बुद्धिमत्ता प्राप्त करते हैं, उस बुद्धि के सहयोग के फलस्वरूप ऐसा होता है। द यक्षा आस्क्ड, यक्ष ने पूछा, what is swifter than the wind, हवा से भी स्विफ्ट कौन है, तेज कौन है? माइंड। युधिष्ठिर ने उत्तर दिया, माइंड, मस्तिष्क। What is more faded than a dried straw, फिर यक्ष ने पूछा, व्हाट इज मोर फेडेड, बहुत अधिक मुरझाया हुआ क्या होता है? देन ए ड्राइड स्ट्रा, एक सूखे भूसे की तरह, सूखी घास की तरह, सूखे तिनके से भी ज़्यादा मुरझाया कौन होता है? ए सारो स्ट्राइकन हार्ट, एक दुख से टूटा हृदय या एक व्याकुल हृदय। यक्ष ने पूछा, what befriends a traveller, एक यात्री का फ्रेंड्स क्या होता है? फ्रेंड्स मित्र, एक यात्री का मित्र क्या होता है? लर्निंग, ज्ञान।
फिर यक्ष ने पूछा who is the friend of one who stays at home? Who is the friend, कौन मित्र होता है, ऑफ वन किसी व्यक्ति का, हु स्टेज एट होम जो घर पर रहता है। द वाइफ पत्नी। युधिष्ठिर ने उत्तर दिया द वाइफ पत्नी। Who accompanies a man in death, मृत्यु में कौन एक व्यक्ति का कौन साथ देता है? धर्मा। युधिष्ठिर कहते हैं धर्म। दैट अलोन अकम्पनी, जो एकमात्र साथ देता है, द सोल आत्मा का, इन इट्स सॉलिटरी जर्नी, इसकी एकांत यात्रा में, आफ्टर डेथ मृत्यु के पश्चात। Which is the biggest vessel, which is the biggest vessel, सबसे बड़ा पात्र कौन है? द अर्थ पृथ्वी। युधिष्ठिर कहते हैं द अर्थ पृथ्वी, विच कंटेन्स जो कि रखती है, ऑल विद इन इटसेल्फ अपने आप में ही, इज द ग्रेटेस्ट वेसल, यही सबसे बड़ा पात्र है। फिर यक्ष ने पूछा व्हाट इज हैप्पीनेस, खुशहाली क्या है, प्रसन्नता क्या है? Happiness is the result of good conduct. Happiness है, खुशहाली है, द रिजल्ट परिणाम, ऑफ गुड कंडक्ट अच्छे आचरण का परिणाम ही प्रसन्नता है। व्हाट इज दैट, वह क्या है? बाय गिविंग अप, जिसे त्याग कर, which man becomes loved by all, man becomes loved by all, व्यक्ति लोगों के सभी के द्वारा चाहा जाने लगता है। ऐसा क्या है जिसे छोड़कर व्यक्ति लोगों के द्वारा चाहा चाहा जाने लगता है? प्राइड, घमंड। For if man gives up being proud, क्योंकि इफ मैन गिव्स अप, व्यक्ति छोड़ देगा, बीइंग प्राउड घमंड करना, he will be loved by all, तो सभी के द्वारा चाहा जाएगा। Which yields joy and not sorrow, वह क्षति क्या है, वह नुकसान क्या है?
What is the loss?
which yields जो कि देती है, जॉय आनंद, एंड नॉट सारो जिसमें दुख नहीं बल्कि आनंद प्राप्त होता है। युधिष्ठिर कहते हैं एंगर क्रोध। Anger, if we give up being angry, यदि हम क्रोधित होना छोड़ देंगे। We will no longer be subject to sorrow, तो हम बहुत दिनों दुख का विषय बने नहीं रहेंगे। What is that, वह क्या है, बाई गिविंग अप, जिसे त्याग कर, which a man becomes rich, आदमी बिकम्स हो जाता है रिच धनवान। वह क्या है जिसे त्याग कर व्यक्ति धनवान बन जाता है? डिजायर, इच्छाएं। If man gives up being greedy, यदि आदमी लालच करना छोड़ देगा, ही will become wealthy, वह धनवान हो जाएगा। What makes one a real Brahmin, क्या बनाता है किसी को एक सच्चा ब्राह्मण? इट इज बर्थ, यह जन्म से, गुड कंडक्ट, अच्छे आचरण, और लर्निंग या ज्ञान से। आंसर डिसाइसिवली, सोच समझकर उत्तर दो। इस प्रकार से आगे सच्चा ब्राह्मण कौन होता है ये हम अगले वीडियो में आपसे बात करेंगे। अब थोड़ी ग्रामर की बात करते हैं। देखिए, अगर ग्रामर हमें आने लगे तो हमें अर्थ निकालना सरल हो जाता है। क्यों? क्योंकि ग्रामर किसी भी भाषा के प्राण होते हैं, इसलिए ग्रामर अवश्य जानने की कोशिश करनी चाहिए। हम थोड़ी बहुत ग्रामर दे रहे हैं। देखिए, सेंटेंस है your brothers did not died because they did not heed my words. जैसे मैं सेंटेंस की बात करूं तो एक कैसा सेंटेंस है तो शायद आप नहीं बता पाएंगे, क्योंकि आपने इस प्रकार के सेंटेंस नहीं पढ़े होंगे। फिर भी जान लीजिए, रचना के आधार पर तीन प्रकार के सेंटेंस होते हैं, सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स। ये because सबॉर्डिनेट कंजक्शन है, इसलिए यह सेंटेंस एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हुआ। दो दो वर्ब जहां पर आए, कंजक्शन से जो जुड़ जाएं, कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड का है। बस दोनों में अंतर इतना, दोनों अपने में हैं राजा, एक सबॉर्डिनेट कॉम्प्लेक्स सबॉर्डिनेट रखे, कंपाउंड कोऑर्डिनेट रखे। खैर, हम इन सब की बात बाद में करेंगे। अब ये देखते हैं टेंस। योर ब्रदर्स डाइड, तुम्हारे भाई डाइड। अगर डाइड मुझे पता चल जाए तो अर्थ निकल आएगा। डाइड सेकंड फॉर्म है और सेकंड फॉर्म जो होती है तो पास्ट इंडेफिनिट होता है, और जब पास्ट इंडेफिनिट होता है तो उसमें आई ए लगा करता है, इसलिए डाई मीन्स मरना और डाइड मर गए। योर ब्रदर्स डाइड। अगला सेंटेंस है they did not heed my words. अब आप देखें, देखते ही पता चल जाता है किस टेंस का है। डिड नॉट लगा हुआ है, पास्ट इंडेफिनिट है। अब पास्ट इंडेफिनिट है, अगर कन्वर्जन करने की बात आए तो आप आराम से कर सकते हैं। क्यों?
जैसे कह दें इसका इंट्रोगेटिव बनाओ तो हेल्पिंग वर्ब उठाकर सबसे पहले ले आओ, did they not heed my words, who he heed my words, तो भी सेंटेंस बन गया। या who did not heed my words, तो भी सेंटेंस बन गया। ऐसे ही अगर आप देखें तो अब इसका ये एक्टिव फॉर्म में है, अगर आप चाहें तो इसका पैसिव बना दें, क्योंकि they did not heed my words ये एक्टिव में है, पैसिव बनाए, मैंने बहुत बार बन-, आपको बताया है। They tried, उन्होंने कोशिश की, ये भी पास्ट इंडेफिनिट है। टू ड्रिंक, अब टू ड्रिंक ये इन्फिनिटिव है, ये उद्देश्य बताता है, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लग जाने से यह बन जाता है। ऐसे देखते हैं विदाउट, विदाउट एक प्रीपोजिशन है। आंसरिंग, आंसरिंग क्या है आप सोचें, विचार करें, क्योंकि तीन प्रकार से I N G form काम करती है। एक तो जो हेल्पिंग वर्ब के साथ चलती है वो I N G form है, और जो बिना विदाउट हेल्पिंग वर्ब होती है, बिना हेल्पिंग वर्ब के आती हैं, वो या तो जीरंड होता है या पार्टिसिपल। आप पता करें। Do not follow them, उनका अनुकरण मत करना। अब देखते ही पता चल जाता है ये ये इंपरेटिव सेंटेंस है, इंपरेटिव सेंटेंस है, इंपरेटिव का निगेटिव है। अब इसे अगर हम कह दें ये एक्टिव फॉर्म में है, पैसिव बनाओ, तो आपको पता है कैसे बना लेते हैं इंपरेटिव की पैसिव, मैं, अ, आप लोगों ने समझी ही होगी। आंसर माई क्वेश्चंस फर्स्ट, यह भी देखें आप इंपरेटिव सेंटेंस है क्योंकि इसकी शुरुआत वर्ब से हो रही है। अगला सेंटेंस देखते हैं, you can quench your thirst, आप अपनी प्यास बुझा सकते हो। अब यह भी एक्टिव फॉर्म में है, अगर आप चाहें तो, क्योंकि पता है मॉडल वर्ब के साथ बी का प्रयोग करके पैसिव बनाई जाती है, आप इसकी पैसिव बनाएँ। और कैन एक मॉडल वर्ब है। हेल्पिंग वर्ब दो प्रकार की होती हैं, एक मॉडल ऑक्सिलरीज और एक प्राइमरी ऑक्सिलरीज। ये मॉडल है। This pool belongs to me, देखते ही पता चल जाता है ये कौन सा टेंस है। बिलोंग्स, यस या यस दुनिया का एकमात्र टेंस है, वह है प्रेजेंट इंडेफिनिट। अगला देखते हैं, कुड जैसे पूछ दूं तो क्या है, मॉडल वर्ब है। अब यहाँ पर मैंने एक अर्थ बताया था, and guessed what had happened to his brothers, और अनुमान लगा, लगा लिया what had happened, क्या घटित हुआ है, टू his brothers, उसके भाइयों के साथ, है लगाया है, जबकि यहाँ पर हैड लगा हुआ है। जब चिंतन करें आखिर यहाँ पर है का अर्थ मैंने क्यों लिया। इस प्रकार से आप पढ़ें और इसी प्रकार से चिंतन करते चले जाएं। नमस्कार।